नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है इसमें Nursing कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी की बात यहाँ पे रहने वाली है। आप सभी को बताना चाहता हूँ, स्टाफ नर्स के 1700 से भी ज़्यादा खाली जो रिक्त पद यहाँ पे पड़े हैं, इनको भरने के लिए जानकारी यहाँ पे आ चुकी है। बिल्कुल आप सब लोग यहाँ पे हेडिंग भी पढ़ सकते हैं, लिखा है यूपी के सरकारी अस्पतालों में नौकरी का एक और मौका, स्टाफ नर्स के खाली सत्रह सौ उनतीस पदों पर जल्द होगी भर्ती। तो दोस्तों 1700 करीब करीब 29 पद हैं, 1730 पद हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं और स्टाफ नर्स के पद यहाँ पर रहेंगे, इनको जल्द से जल्द यहाँ पे भरा जाएगा और सरकारी अस्पतालों में आप लोगों को ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो दोस्तों पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। आप लोग देख सकते हैं दैनिक जागरण न्यूज़पेपर के माध्यम से ये जानकारी अभी हाल ही में आप लोगों को प्रोवाइड करा दी गई। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, पूरी जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Nursing पैरामेडिकल स्टाफ की हर वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन आगे आपको मिलती रहे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो दोस्तों उसको मैं थोड़ा नीचे की तरफ यहाँ पे स्क्रॉल कर देता हूँ और जो आर्टिकल आप लोगों को दिया जा रहा वो मैं आपको रीड करके बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, इसमें आप पे लिखा हुआ है, लखनऊ Nursing कोर्स की पढ़ाई कर चुके युवाओं के लिए सरकारी अस्पतालों में रोजगार पाने का एक मौका मिलने जा रहा है। अस्पतालों में स्टाफ नर्स के खाली पद भरने से मरीजों को राहत मिलेगी। उत्तर प्रदेश में जल्द स्टाफ नर्स के खाली सत्रह सौ उनतीस पदों पर भर्ती शुरू होगी। इसके लिए जल्द विज्ञापन जारी किया जाएगा। तो दोस्तों सत्रह सौ उनतीस पद यहाँ पे शामिल किए जाएंगे सरकारी भर्ती के विज्ञापन में और जल्द ही आप लोगों को जो ज्वाइनिंग है उत्तर प्रदेश के सरकारी अस्पतालों में आप लोगों को दे दी जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखते हैं अगले पैराग्राफ में, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा प्रशिक्षण विभाग और किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय केजीएमयू में स्टाफ नर्स की भर्ती की जाएगी। बीते साल कुछ चार हज़ार सात सौ तैंतालीस पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू हुई थी, लेकिन तीन हज़ार चौदह पद ही भर पाए थे। तो दोस्तों इससे पहले वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ की गई थी और करीब करीब साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा जो पोस्ट थी इन पे यहाँ पे रिक्रूटमेंट आयोजित करा गया था, जिनमें से तीन हज़ार करीब करीब पद यहाँ पे भर पाए थे। लिखते हैं, योग्य अभ्यर्थी ना मिलने के कारण यह पद रिक्त हो गए थे। अब जल्द खाली पदों का विज्ञापन जारी कर भर्ती शुरू की जाएगी। तो जल्द ही दोस्तों भर्ती का विज्ञापन आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाने वाला है। इसमें आप देखिए लिखते हैं इसके आगे, बीते साल उत्तर प्रदेश में स्टाफ नर्स के चार हज़ार सात सौ तैंतालीस पदों पर भर्ती के लिए करीब एक दशमलव दो लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। तीन अक्टूबर 2021 को आयोजित लिखित परीक्षा में करीब करीब तिरासी हज़ार अभ्यर्थी शामिल हुए थे। परीक्षा पास करने के लिए न्यूनतम 40 अंक लाना अनिवार्य था। ऐसे में सिर्फ 3014 योग्य अभ्यर्थी ही मिल पाए, बाकी पद यहाँ पे खाली रह गए। तो दोस्तों कम ही कैंडिडेट्स यहाँ पे इनको मिल पाए थे, 3000 करीब करीब ये योग्य अभ्यर्थी थे, तो इनको ज्वाइनिंग मिल गई थी। बाकी के जो पोस्ट थी वो यहाँ पे वैकेंट हो गई थी, बच गई थी। इसके बाद यहाँ पे लिखते हैं, अब Nursing कोर्स की पढ़ाई कर चुके युवाओं के सामने फिर रोजगार का मौका है। अस्पतालों में स्टाफ नर्स के खाली पद भरने से मरीजों को राहत मिलेगी। डॉक्टर के साथ पैरामेडिकल स्टाफ की कमी से अभी अस्पताल जूझ रहे हैं। फिलहाल खाली पदों को भरने पर जोर दिया जा रहा है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी खुशखबरी की बात यहाँ पे रहने वाली है। जल्द ही नोटिफिकेशन रिलीज़ यहाँ पे होने वाला है। जैसी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जानकारी हर बार की तरह ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें। अगर कोई ना कोई जानकारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो से मिली है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और दोस्तों जैसी इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पर रिलीज़ की जाएगी मैं आपको अपडेट प्रोवाइड कराऊंगा, मैं आपको जानकारी दूंगा। वो जानकारी अब आपसे ना छूटे, पहले से चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.